Hello friends, welcome to my channel Study With Kartik. Today we'll study obtaining fabric from fiber. तो आज हम लोग साइंस पढ़ेंगे और आज हम लोग साइंस में जानेंगे कि हम लोग Fabric को कैसे ऑब्टेन करते हैं फाइबर से। तो Fabric को फाइबर से ऑब्टेन करने के लिए तीन तीन प्रोसेस होते हैं। पहला होता है कि हम लोग को यार्न ऑब्टेन करना होता है फाइबर से, जिसके लिए हम लोग को Spinning करना होता है। Spinning, the process of obtaining yarn from fibres is called spinning. तो फाइबर एक पतला सा थिन स्ट्रैंड होता है थ्रेड का, और यार्न होता है मतलब कि उसमें एक से ज़्यादा होते हैं, एक से ज़्यादा थिन स्ट्रैंड्स होते हैं, उसे हम लोग कहते हैं yarn. Traditionally spinning was done by using a hand spindle और स्पिनिंग व्हील। तो स्पिनिंग, स्पिनिंग की मदद से हम लोग फाइबर से यार्न ऑब्टेन कर सकते हैं, जिससे हम लोग यार्न से Fabric बना सकते हैं। तो स्पिनिंग हैंड स्पाइंडल से भी किया जा सकता है और एक स्पिनिंग व्हील से भी। हैंड स्पाइंडल को हम लोग एक तकली कहते हैं और स्पिनिंग व्हील जिसे कि हम लोग चरखा के नाम से जानते हैं। तो चरखा महात्मा गांधी ने पॉपुलर किया था। तो spinning, the process of obtaining yarn from fibres is called spinning. तो जो प्रोसेस होता है जिससे हम लोग फाइबर से यार्न ऑब्टेन करते हैं, जिससे हम लोग यार्न को फाइबर से ऑब्टेन करते हैं, उसे हम लोग कहते हैं spinning. Spinning was done by using a hand spindle और a spinning wheel, जिसे हम लोग कहते हैं चरखा। अब हम लोग जानेंगे कि हम लोग Fabric को, एक Fabric को कैसे ऑब्टेन करते हैं यार्न से। Weaving is the process in which two sets of yarn are arranged together to make a fabric. तो वीविंग एक प्रोसेस होता है और एक और प्रोसेस होता है नीटिंग। तो दो प्रोसेस होता है जिससे हम लोग यार्न Fabric से, यार्न से Fabric ऑब्टेन करते हैं। तो पहला प्रोसेस है वीविंग। तो वीविंग एक प्रोसेस होता है जिसमें दो तरह के यार्न यूज किए जाते हैं, दो सेट्स ऑफ यार्न यूज करते किए जाते हैं एक Fabric बनाने के लिए। तो वीविंग को हम लोग लूम्स पर करते हैं। दो तरह के लूम्स होते हैं, एक होता है हैंड लूम्स और दूसरा होता है power looms. The looms that can be operated manually are called hand looms and the looms that run on electricity are called power looms. तो लूम्स भी दो तरह के होते हैं, एक होता है हैंड लूम्स जो कि हम लोग अपने हाथ से, हाथों से मतलब कि मैनुअली ऑपरेट, ऑपरेट करते हैं, और एक दूसरा तरह का लूम होता है पावर लूम होता है पावर लूम जो कि इलेक्ट्रिसिटी पर रन करता है। तो ये पहला प्रोसेस हो गया जिससे हम लोग वीविंग, जिससे हम लोग Fabric को यार्न से ऑब्टेन करते हैं। अब दूसरा प्रोसेस है knitting. Knitting, knitting is the process in which a single yarn is used to make a piece of fabric. अब नीटिंग क्या होता है? अब हम लोग ने देखा होगा कि लोगों की कि वो लोग कपड़ा को नीट करते रहते हैं एक नीटिंग नीडल से।
तो इसी प्रोसेस को हम लोग कहते हैं निटिंग। तो निटिंग निटिंग एक प्रोसेस होता है जिसमें सिर्फ एक ही सेट, एक ही यार्न का सेट यूज किया जाता है एक Fabric बनाने के लिए। Knitting is done using knitting needles. तो निटिंग आजकल निटिंग नीडल्स से करे के जाते हैं, पर आजकल और भी टेक्नोलॉजी बढ़ गया है तो आजकल मशीन से भी निटिंग किया जाता है। Nowadays machines are used to make the process of knitting easier and faster. तो पहले निटिंग नीडल्स भी यूज किए जाते थे निट करने के लिए, जो कि अभी भी यूज किए जाते हैं, पर अब मशीन्स भी इन्वेंट हो गए हैं निटिंग को ईजियर और फास्टर करने में। तो आज हम लोग जाने कि हम लोग Fabric को फाइबर से कैसे ऑब्टेन करते हैं। Spinning एक प्रोसेस होता है जिसमें हम लोग यार्न ऑब्टेन करते हैं फाइबर से। Spinning was done by using a hand spindle और अ स्पिनिंग व्हील। तो ट्रेडिशनली ट्रेडिशनली Spinning को हैंड स्पाइंडल, जिसे हम लोग तकली कहते हैं, या और स्पिनिंग व्हील से किया जाता था, जिसे हम लोग चरखा कहते हैं। और फिर यार्न से Fabric को यार्न से ऑब्टेन करने के लिए दो मेथड होते हैं, वीविंग और निटिंग। तो वीविंग एक प्रोसेस होता है जिसमें दो सेट्स ऑफ यार्न्स यूज किए जाते हैं और वीविंग लूम्स पर किए जाते हैं। दो तरह के लूम्स होते हैं, हैंड लूम्स और पावर लूम्स। हैंड लूम्स वो लूम्स होते हैं जो कि मैनुअली काम करते हैं और पावर लूम्स वो लूम्स होते हैं जो कि इलेक्ट्रिसिटी पर रन करते हैं। फिर निटिंग एक प्रोसेस होता है जिसमें सिर्फ एक ही सेट ऑफ यार्न यूज किया जाता है। निटिंग निटिंग नीडल से भी किए जाते हैं और मशीन से भी किए जाते हैं। So we'll study more about fiber and fabric in the next video. Please subscribe my channel and thank you so much for watching.